नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ बात करने वाला हूं अदानी पावर के स्टॉक के बारे में। देखिए, पावर क्षेत्र पे मैंने आई थिंक कल भी एक वीडियो बनाई थी जहां मैंने बोला कि पावर की डिमांड हाईएस्ट लेवल पे है, आप ये मान लो। गवर्नमेंट ऑलरेडी सारी की सारी पावर जनरेशन कंपनीज को कह चुकी है कि आप जो समर्स में मेंटेनेंस करते थे किसी प्लांट्स का, अपने प्लांटों का मेंटेनेंस करते हो, वो अभी मत करो, अप्रैल में मत करो, क्योंकि यहाँ डिमांड हाई रह सकती है। जैसा कि आईएमडी ने अभी आपका अनुमान जताया कि अप्रैल से लेकर जून के बीच में 20 हीट वेव्स आ सकती हैं, तो गवर्नमेंट ने वही हाईलाइट किया है कि अभी जो अपने प्लांट्स को आप मेंटेनेंस पे भेजते थे अभी मत करो, मॉनसून में कर देना जब डिमांड हल्की कम हो जाएगी बिजली की, क्योंकि अभी गर्मी ज्यादा पड़ेगी तो ऑब्वियस है अपने घरों में लोग कूलर, एसी, फैन सब कुछ चलाएंगे और गर्मी में तो मतलब हर चीज की जरूरत हाईएस्ट लेवल पे ही रहती है। तो इसलिए उनका मानना है कि भैया समर्स में जब थोड़ी डिमांड कम हो जाएगी तो आप बेशक अपने प्लांट्स को मेंटेनेंस पे भेज देना, लेकिन अभी आप अपने प्लांट्स को फुल कैपेसिटी पे रन करो, जितनी ज्यादा बिजली प्रोड्यूस कर सकते हो करो। अब अदानी पावर की बात की जाए तो ये कंपनी भी इस क्षेत्र में मार्केट को लीड करने का काम करती है। इस शेयर में भी रिसेंटली एक बहुत बड़ी रैली देखी और उस रैली को हमने पूरी तरीके से कैप्चर किया। 516 रुपए पे बिल्कुल बॉटम में आपके साथ कहा था कि दिस इज एन अपॉर्चुनिटी, जो व्यक्ति इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करेगा शेयर 600 रुपए आपको बहुत जल्दी दिखाएगा। और इतनी जल्दी की उम्मीद नहीं थी कि एक हफ्ते में ही वो भाव आ जाएगा। साढ़े छह सौ रुपए तक भागा शेयर और अभी हल्की करेक्शन भी आई है। तो काफी सारे व्यूअर्स जो हैं वो यही पूछ रहे हैं, अंकुर भाई आपने कहा था हमने ले लिया, अभी प्रॉफिट बुक कर लें या फिर वेट करें क्योंकि दोबारा तेजी बनेगी ये भी उम्मीद है। तो तेजी के पीछे दो तीन बड़े कारण पहले बताता हूं। एक तो स्टॉक में आनी थी तेजी क्योंकि फाइनेंशियल वैल्यूएशन वो बहुत ही ज्यादा सस्ता हो गया था, अदानी ग्रुप भी अच्छा कर रहा है। दूसरा बड़ा कारण यह भी था जो मुकेश अंबानी जी रिलायंस ग्रुप का जो इन्वेस्टमेंट की खबर थी 26% इनकी सब्सिडरी कंपनी में, वो भी पॉजिटिव ट्रिगर बनते हुए दिखी है। ठीक है, तो ये दो तीन बड़े ट्रिगर्स थे। अब मैं आपसे कहता हूं कि आपके पास शेयर है तो क्या करें क्या ना करें। देखो अभी मेरे हिसाब से वेट करना चाहिए आपको। कैलकुलेशन समझिएगा, ध्यान से समझिएगा जो चीज बोल रहा हूं। हालांकि ये कैलकुलेशन मैंने पहले भी समझाई है। ये स्टॉक 500 रुपए हो, 520 रुपए हो तो दोबारा आपके साथ डिस्कस करें कि भैया खरीद लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन क्यों, क्योंकि इस शेयर का भाव साढ़े छह सौ रुपए के करीब चला गया है, तो मेरा मानना है अभी वेट करना है। और क्यों वेट करना है वो सुनो। छह सौ सत्ताईस रुपए का फ्राइडे की क्लोजिंग प्राइस है, लगभग ढाई परसेंट टूटा है, ढाई लाख करोड़ का मार्केट कैप हो गया है। Return on equity, return on capital बहुत इंप्रेसिव दिखेंगे क्योंकि शेयर भागा है।
अर्निंग्स कंपनी की बहुत स्ट्रांग है, लेकिन अब जो मैं चीज कह रहा हूं वो सुनो। अपना फाइनेंशियल ईयर एंड हो चुका है, क्वार्टर फोर की अर्निंग आने वाली है। अब इसकी क्वार्टर फोर की अर्निंग छोड़ो, आप बीते चार क्वार्टर्स की अर्निंग देखो। बीते चार क्वार्टर क्यों कह रहा हूं मैं, टीटीएम बेसिस पे अगर मैं इसका प्रॉफिट देखूंगा तो वो होता है तेईस हजार तीन सौ चौंतीस करोड़ का। टीटीएम का मतलब होता है ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स, टीटीएम का मतलब होता है ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ, और बीते बारह महीने में आते हैं चार क्वार्टर। अभी तक हम चार क्वार्टर कौन-कौन से काउंट कर रहे हैं, एफ वाई ट्वेंटी थ्री का March quarter, F Y twenty four का जून quarter, F Y twenty four का सितंबर और एफ वाई ट्वेंटी फोर का दिसंबर। अब जैसे ही मार्च क्वार्टर के रिजल्ट्स आएंगे एफ वाई ट्वेंटी फोर के, जो एफ वाई ट्वेंटी थ्री का मार्च क्वार्टर है वो हट जाएगा, वो हट जाएगा। अब देखो जैसे ये होता है, बीत-, बीते चार महीने कौन से हैं, ये हैं, ठीक है, मान के चलो यहां से शुरुआत है वन टू थ्री फोर्थ। अब जैसे ये फोर्थ नंबर का जो रिजल्ट है वो अनाउंस, अभी ये चार, ये चार है, अब जैसे ये वाले, अभी, अभी ये चार है, ठीक है, जैसे ये चार आएंगे ये गायब हो जाएगा, तभी तो ये चार माने जाएंगे, ये हट गया। तो अभी ये वाला जो चौथा नंबर है ना, ये वाला जो लास्ट फाइनेंशियल ईयर का फोर्थ क्वार्टर था, उसमें कंपनी का मुनाफा था साढ़े पांच हजार करोड़ का। और अभी मैं रिसेंटली दिसंबर क्वार्टर देखूं तो केवल, केवल सत्ताईस सौ करोड़ का मुनाफा है। तो अगर कंपनी का मुनाफा साढ़े पांच हजार करोड़ से कम आता है मार्च क्वार्टर में, तो इसका अर्निंग पर शेयर घट जाएगा, क्योंकि अभी के हिसाब से चार क्वार्टर के हिसाब से तेईस हजार तीन सौ चौंतीस करोड़ का मुनाफा है, जिसके हिसाब से साठ रुपए का अर्निंग पर शेयर है। अब यहां पे मुनाफा अगर साढ़े पांच हजार करोड़ से कम का आया तो साढ़े पांच हजार करोड़ वाला क्वार्टर बाहर जाएगा और जितना मुनाफा आएगा वो अंदर आएगा, तो नेट नेट लॉस हो गया। तो लॉस में मेरे को लगता है ये स्टॉक का अगर सिक्सटी रुपीज से अर्निंग पर शेयर हल्का फुल्का भी कम हुआ, मैं कम होने की उम्मीद क्यों कर रहा हूं पहले भी क्लियर कर दूं, क्योंकि दिसंबर क्वार्टर में केवल सत्ताईस सौ करोड़ का मुनाफा था, इसलिए मैं उम्मीद थोड़ी कम लगा के चल रहा हूं। अगर ज्यादा आ गया तो, तो बल्ले ही बल्ले है, अदरवाइज हमें हर तरफ सोचने के चलना है। तो वो मेरा मानना है कि अभी रिजल्ट के बाद एक्शन लेंगे फ्रेश बाइंग का, फ्रेश बाइंग रिजल्ट के बाद, और उससे पहले अगर पाँच सौ बीस आ जाए तो ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि पाँच सौ बीस पे मेरे को एट के पीई पे मिलता है, जो मेरे को बहुत कंफर्टेबल पोजीशन लगती है, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मेरे को पता है दस बारह के पीई पे स्टॉक मिलेगा ही मिलेगा मेरे को एक ना एक बार, ठीक है। अब जिनके पास है उन्हें क्या करना चाहिए, वो चाहे तो होल्ड करें, चाहे तो फोर्टी परसेंट प्रॉफिट बुक करके सिक्सटी परसेंट होल्ड करें, पूरा का पूरा नहीं बेचना है, ये क्लियर राय अभी भी है। आप पार्शियल बुक कर सकते हो, पार्शियल होल्ड करो। फ्रेश एंट्री के लिए डिप का वेट करना चाहिए, नहीं, अब डिप नहीं मिली तो रिजल्ट्स के बाद हम फ्रेश एंट्री मार देंगे, चाहे वो किसी भी भाव पे हो। ये मेरी तरफ से आपके लिए पूरी अपडेटेड वीडियो थी, होप आपको ये सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.